राहुल गांधी हमारे देश के हैं, चूँकि उस परिवार से बिलोंग करते हैं जो कि यहाँ के एन केन प्रकार कैसे भी सत्ता में अपना जुगाड़ कर लेते थे। आप विदेश में हैं क्या? आप विदेश मंत्री रहे हो, कभी राजदूत रहे हो, कभी कुछ रहे हो, या आपको बहुत नॉलेज हो, ऐसा भी कुछ नहीं है। आपकी बातों से पता चलता। वहाँ जाके मत करना फ्लाइंग किस, कहीं कुछ कर लो, कहीं पे वो हथौड़ा शब्द यूज़ करो, कहीं आंख मारो, ये सब हरकतें वहाँ पे नहीं, नहीं तो हिंदुस्तान की बदनामी होगी। तुम भारत वहाँ जाके मत कहना भारत माँ हो गया, भारत माँ का हो गया, ये मत सब जाके कहना। भारत माँ को कोई आँच नहीं आ सकती है। अभी हिंद के लोग हैं, आप जिस परिवार के हैं, आप भारतीय हैं, कतई ये जाके मत कहना कि मैं इटली के, मेरी माँ इटली की, ये सब मत करना यूरोप जा कर के, नहीं तो अपनी बदनामी नहीं, सदस्यता तुम्हारी जाती है, भोगना हिंदुस्तान की जनता को पड़ता है। आप मणिपुर फिर जाइए, भारत की यात्रा कीजिए, आप विदेश जाके क्या बताना चाह रहे हैं? हिंदुस्तान के बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं नहीं आप, आप सेनाविद हैं नहीं, आपने सेना के लिए पार्लियामेंट में बोल दिया, आप बाहर सेना के लिए बोल रहे हैं कि सेना दो दिन में, आप सेना को आह्वान करा रहे हैं, वहाँ जाके आप बोलेंगे, आप क्यों आउट जाके जा रहे हैं? आप यहाँ संघर्ष कीजिए, वहाँ पे अनशन पे बैठ जाइए, हम कोहिनूर ले जाए, आप ये कुछ नहीं, आप लेने क्या गए हैं जॉर्ज सोरेस से समर्थन, वहाँ जो अलगाववादी है, आपकी उस कार्यक्रम को पाकिस्तान के एक व्यक्ति ने पूरी पूरी बैक किया था, फाइनेंस किया था। कितने शर्म की बात है।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। एक बार फिर से राहुल गांधी जो है वो यूरोप की यात्रा में जाने वाले हैं सितंबर में, और इससे पहले वो ब्रिटेन की यात्रा में भी गए थे, अमेरिका की यात्रा में भी गए थे, और यहाँ पर उन्होंने देश के खिलाफ और देश की सरकार के खिलाफ कई सारे शर्मनाक आपत्तिजनक बयान दिए थे। उन्होंने ये कहा था कि भारत में लोकतंत्र खतरे में है और इस चीज को लेकर के विदेशी ताकतों को हस्तक्षेप करना चाहिए और भारत का जो लोकतंत्र है उसको लेकर के अमेरिका को बोलना चाहिए, हस्तक्षेप करना चाहिए। जिसके बाद काफी ज्यादा विवाद देखने को मिला था। इसी बीच जॉर्ज सोरोस का विवाद हो या फिर अभी हाल ही में न्यूज क्लिक का विवाद हो जिसे लेकर के चाइना फंडिंग कर रहा है, तो ये तमाम मुद्दे लगातार राहुल गांधी के विदेश दौरे से ही छन करके बाहर आए हैं। ऐसे में एक बार फिर से राहुल गांधी जो हैं वो यूरोप की यात्रा पर जा रहे हैं। ऐसे में क्या राहुल गांधी एक बार फिर से इसी तरीके के बयानों की वजह से घिरेंगे और बीजेपी जो है एक बार फिर से राहुल गांधी पर हमलावर नजर आएंगे? तो इन चीजों को लेकर के हम चर्चा करने जा रहे हैं हमारे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी से। अजय सर, क्या कहेंगे, राहुल गांधी एक बार फिर से सितंबर में यूरोप की यात्रा करने के लिए जा रहे हैं और इससे पहले भी वो विदेश यात्रा पर गए हैं, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने बयानात दिए हैं, तमाम चीजें देखने को मिली है और देश के खिलाफ ज्यादातर वो बयान देते हुए नजर आए हैं, चाहे फिर वो देश के लोकतंत्र को लेकर के हो, प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल को लेकर के हो या फिर वीर सावरकर को लेकर के हो, तमाम बयान दिए हैं। क्या कहेंगे?
राहुल गांधी हमारे देश के हैं, चूँकि उस परिवार से बिलोंग करते हैं जो कि यहाँ के एन केन प्रकार कैसे भी सत्ता में अपना जुगाड़ कर लेते थे, उस परिवार से बिलोंग करते हैं। परंतु जो विदेशी ताकतें हैं, जैसे जॉर्ज सोरोस खुलेआम कह रहा कि भारत इकोनॉमी बिल्कुल डैमेज हो गई। जब सिलिकॉन वैली में जब वो डैमेज हुआ तो वहाँ पे काफ़ी लोग निकाल दिए गए, भारत में एक भी आदमी नहीं निकाला गया। अडानी के ऊपर भी आफत आई, कोई एक आदमी निकाला नहीं गया। और आपको पता है तमाम कंपनियाँ फॉरेन की डूब गई, आर्थिक मंदी इंटरनेशनल लेवल पे है, मगर भारत पे नहीं, भारत तीसरी इकोनॉमी पोजीशन में आ गया। अब आपको बताना है कि इनको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि जो बाहर के और टूल की एक बहुत ही वैसी लेडी इनके मंच में बैठी थी, दूसरी बात उसने वहाँ पे गो बैक के नारे लगाए, वो जॉर्ज सोरेस और इन सब की खास थी। तमाम उसमें फोर्ड फाउंडेशन यहाँ के मीडिया को अभी बाकायदे सबूत मिल रहे हैं, सब एक एक करके सबूत मिल रहे हैं चाइना के तमाम मीडिया के खुलेआम भारत की। अभी जब इंग्लैंड गए थे तो वहाँ के ब्लेयर ने, वहाँ के प्रधानमंत्री ने कहा था इंडिया इकोनॉमी बहुत अच्छी, जबकि वहाँ के पूंजीपतियों ने इनकी बड़ाई की थी, इनकी राहुल गांधी के। तुरंत वहाँ के पूर्व प्राइम मिनिस्टर उन्होंने कहा था इंडियन इकोनॉमी इंडिया जो है रूस और अमेरिका से ज़्यादा अच्छी सेकंड नंबर पे आ जाएगा, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से और राजनीतिक कूटनीतिक रूप में उन्होंने कहा था। अब आपको बताना है इनका है क्या कि ये जो यूरोप जा, जा, वहाँ जा रहे हैं यूरोप में, तो सात से लेके दस सितंबर तक उसमें क्या है यूरोपियन लॉ मेकर्स है जो कानून विद इंडियन इंडियन से मिलेंगे। दूसरी बात इंडियन के वो जो दानिश्वर लोग हैं, बहुत इंटेलेक्चुअल लोग, उनसे मिलेंगे, यूरोप के सांसदों से मिलेंगे। उसके अलावा ये और तमाम जगह भी, उसके बाद ये और कंट्रियाँ जाएंगे, फ्रांस जाएंगे और बेल्जियम जाएंगे, नॉर्वे जाएंगे, उसके बाद इनका जाने का। तो ठीक है ये जाएं, मगर इस चीज़ का ध्यान रखें। और ये इनका क्या है, सैन फ्रांसिस्को में, वाशिंगटन में ये अभी गए थे, तब इन्होंने कहा था इस साल की शुरुआत में भी इन्होंने यूके का दौरा किया था। अभी जब ये गए थे तो इन्होंने इतना गलत बोला था जा कर के भारत के लिए कि उसको आज भी लोग याद कर रहे हैं। और उसी के कारण इनको जब ये आए तो इनका विरोध हुआ, पूरे देश में विरोध हुआ। कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेताओं ने, ने हल्की सी ना, नाखुशी जाहिर की, इनकी संसद सदस्यता चली गई, पूरी कांग्रेस पार्टी को धरना प्रदर्शन करना पड़ा, प्रियंका गांधी को काले कपड़े पहन के आना पड़ा, बेचारे बुढ़ापा में खड़गे जी इनके लिए, इनकी वजह से कांग्रेस पार्टी संघर्ष नहीं कर पा रही। बड़े अफसोस की बात बतला रहे हैं, उसका उन्होंने बात नहीं किया जिसके लिए इन्होंने काम करना चाहिए, I N D I गठ, उसके लिए नहीं, अमेरिका जाना है, फ्रांस जाना है, पूरे पार्लियामेंट में उस गठबंधन के लिए नहीं बोला, हिंदुस्तान बोला और सब बोला। तो आपको बताना है इनको जो काम करना चाहिए भारत में रह करके, बाहर के लोग नहीं, ये बाहर जा कर के ये दिखाना चाह रहे हैं कि हमारा सम्मान है। क्या फ़ायदा रहा, तुम गए उसके बाद अमेरिका में मोदी गए, कितना ज़बरदस्त सम्मान हुआ। तुम थोड़ी देर बोले, तुमने कहा मैं आज दिमाग से नहीं, मैं आज दिल से बात करूंगा। ये बात क्या ज़रूरत है कि तुम्हें दिमाग जैसे रखा है, यहाँ तुमने औजार जैसे शब्द यूज़ कर दिए, वहाँ जाकर फॉरेन में जाके तुम ये शब्द ना यूज़ करना, औजार, मैं आज दिमाग से नहीं। तो इन सब चीज़ों का बड़ा वो होगा। आपके एक सांसद ने अभी क्या बोला, सेंस ऑफ माइंड की जगह बोला माइंड साइंस की बात है ये, आपके एक सांसद ने कहा। दूसरी बात आपको बताना है, बारूद के ढेर में खड़े होके चिलम पीने वाले लोगों का आप साथ मत करें। आपके अभी मीटिंग में ये बात आई है, ये बात आई है कि और आप जिस तरह से कर रहे हैं, यूरोप जा रहे हैं, वहाँ जाइए, बहुत अच्छा, मगर भारत में कुछ करते हैं आप। अगर इतने ही दिन दोबारा फिर जाइए वहाँ पे मणिपुर, मणिपुर में आपके लोग हैं, हैं सांसदों ने वायरल कराया, ये एक महीने पहले की घटना है, अब ये कानून हो गया। आप मणिपुर फिर जाइए, भारत की यात्रा कीजिए। आप विदेश जाके क्या बताना चाह रहे हैं? हिंदुस्तान के बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं नहीं आप, आप सेनाविद हैं नहीं, आपने सेना के लिए पार्लियामेंट में बोल दिया, आप बाहर सेना के लिए बोल रहे हैं कि सेना दो दिन में, आप सेना को आह्वान करा रहे हैं, वहाँ जाके आप बोलेंगे, आप क्यों आउट जाके जा रहे हैं? आप यहाँ संघर्ष कीजिए, देश के सांसद हैं, आप वायनाड गए, अब जा रहे हो, इतने दिन बाद जा रहे हो, उस बार अप्रैल को गए थे, अब गए हो, ये तो आपकी सदस्यता तो अभी चली गई। जहाँ का नमक खाया है वहाँ के लिए सोचो। आप जब वहाँ जाएंगे तो सब लोग जानते थे अमेठी से वहाँ से हार गए आप, कितनी बड़ी बेइज्जती की बात। वहाँ क्या बताएंगे? वहाँ जाके भारत की बड़ाई कीजिए कि इंडियन इकोनॉमी आएगी, हम कोशिश कर रहे हैं दो नंबर पे, हमने भी योगदान किया, ये सब बातें हुई। भारत की जाके बड़ाई कीजिए, वहाँ जाके आप कहिए कोहिनूर लेने आए हम, कोहिनूर ले जाएंगे यहाँ से। आप ये कहिए, वहाँ पे अनशन पे बैठ जाइए, हम कोहिनूर ले जाए। आप ये कुछ नहीं, आप लेने क्या गए हैं? जॉर्ज सोरेस से समर्थन, वहाँ जो अलगाववादी हैं, आपकी उस कार्यक्रम को पाकिस्तान के एक व्यक्ति ने पूरी पूरी बैक किया था, फाइनेंस किया था। कितने शर्म की बात है, कितने शर्म की बात है। आपके जो सबसे खास फैमिली मेंबर धारा 370 के समर्थन कर रहे हैं। आज पार्लियामेंट में इतनी बहस हुई और आपका आप आप ये कह रहे हैं पाकिस्तान में कौन छप रहा, कपिल सिब्बल छप रहे हैं, आप सब रहे हैं, आप वहाँ के देवता टाइप के, के लिए ये क्या कर रहे हैं? आप हिंदुस्तान के पेपरों में छपिए, हिंदू आप बाहर के सपोर्ट का, चाइना का सपोर्ट आपको क्या करेगा, अमेरिका का सपोर्ट क्या करेगा, यूरोप का सपोर्ट क्या करेगा? मैं बहुत छोटी सी बात बतलाए देना हूँ, जब चाइना ने अटैक किया था, आपके बुआ जी संयुक्त राष्ट्र संघ की अध्यक्ष थी उसके पहले, और जब चाहे अगर वो जीवित होती तो ऐसा नहीं होता। नेहरू जी विदेशियों से बहुत जाते थे, बहुत मुंह लगते थे, किसी ने सपोर्ट नहीं किया था। उस दिन हम लोग भूले नहीं, सन इकहत्तर में यही अमेरिका वो आ गया था सातवां बेड़ा ला करके, हमको युद्ध के मैदान वरना पूरा हम पाकिस्तान जीत चुके होते।
और आप ये करना, आप विदेश में हैं क्या? आप विदेश मंत्री रहे हो, कभी राजदूत रहे हो, कभी कुछ रहे हो, या आपको बहुत नॉलेज हो, ऐसा भी कुछ नहीं है। आपकी बातों से पता चलता। वहाँ जाके मत करना फ्लाइंग किस, कहीं कुछ कर लो, कहीं पे वो हथौड़ा शब्द यूज़ करो, कहीं आँख मारो, ये सब हरकतें वहाँ पे नहीं, नहीं तो हिंदुस्तान की बदनामी होगी। तुम भारत वहाँ जाके मत कहना भारत माँ हो गया, भारत माँ का हो गया, ये मत सब जाके कहना। भारत माँ को कोई आँच नहीं आ सकती है। अभी हिंद के लोग हैं, आप जिस परिवार के हैं, आप भारतीय हैं, कतई ये जाके मत कहना कि मैं इटली के, मेरी माँ इटली की, ये सब मत करना यूरोप जा कर के, नहीं तो अपनी बदनामी नहीं, सदस्यता तुम्हारी जाती है, भोगना हिंदुस्तान की जनता को पड़ता है, याद रखिएगा। तो आपसे वहाँ जाने का क्या मकसद है, कौन इनको समझाएगा? दिग्विजय सिंह शायद इनको समझाने में कुछ सफल हों।
अच्छा, लास्ट टाइम देखने को मिला था कि जब राहुल गांधी अमेरिका गए थे उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी का भी अमेरिका विजिट था। इस दौरान उनके साथ वो लेडी भी विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आई थी, मोदी गो बैक के नारे लगाते हुए नजर आई थी, जो कि राहुल गांधी के साथ मीटिंग करते हुए नजर आई थी और जॉर्ज सोरोस की काफी ज्यादा करीबी भी मानी जाती है। तो क्या एक नया षड्यंत्र जो है वो अब यूरोप में रचा जाएगा? क्योंकि पिछले दिनों अमेरिका दौरे के दौरान ये चीजें जो है देश भर ने देखी थी।
देखिए देखिए फौरी तौर पर वो जब भी उनकी एक आदा है वो मुखालफत करते हैं और उनके जो बयानात जारी होते हैं वो हमेशा आप समझ लीजिए कि बड़ा मतलब एक बड़ी वैसी पोजीशन कर देते हैं और सब जगह अफरा तफरी मच जाती है। उनके बयानात के बाद क्या हुआ कि उनकी सदस्यता चली गई, पूरे हिंदुस्तान में, पूरे दुनिया के सभी मुल्कों पे उनकी निंदा होने लगी। और अब उनसे अनुरोध किया जाएगा, बहुत अफसोस की बात है, इसके पहले ये दस दिन के लिए गए थे अमेरिका की यात्रा में, वहाँ पर जाकर के इन्होंने उल्टे सीधे बयान दिए। मार्च में इस साल के शुरुआत में ये वहाँ गए थे, लंदन गए थे, यूरोप, वहाँ पर भी इन्होंने ऐसे बयान दिए कि उसकी चर्चा रही, इनकी सदस्यता चली गई थी। ताजुब की बात है, दस दिन वहाँ रहे परंतु दस घंटे इन्होंने पार्लियामेंट में नहीं दिया। ये नो कॉन्फिडेंस लाए थे, मोदी के सामने उठ के चले गए, वहाँ नहीं बोले। वहाँ अगर ये दो घंटे बोल देते, दो घंटे तेरह मिनट मोदी लगातार बोले। आप समझ लीजिए एक इनसे एजेड आदमी जिसके पास इतना काम है, वो इतनी देर तक बोला, तुम कुछ भी नहीं बोले। तो ये सब पता नहीं क्या है, ये कौन इनको गाइड कर रहा है।
और जो आपको बताना जो स्थित है, अगर इन्होंने जल्दी कंट्रोल नहीं किया है, क्या है कि इस इंडिया में सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे ऐसे प्राइम मिनिस्टर हुए हैं जिनके कपड़े पेरिस धुलने जाते थे, नेहरू जी के, उनको भी बड़ा प्रेम था। और चाइना ने अटैक कर दिया, बाहर ही घूमते रहे, किसी ने सपोर्ट नहीं किया, चाइना भूभाग ले गया। यही पोजीशन इनकी, ये भी चाइना परस्त हैं, चाइना की हमेशा बड़ाई करते हैं। ये चाइना का नाम मैंने इसलिए लिया कि अभी जब इसके पहले गए थे तो इन्होंने कहा था कि चाइना डेली पाँच हज़ार लोगों को रोज़गार देता, भारत में चालीस लोगों को नहीं मिलता। आप पता लगा लीजिए, भारत में ज़्यादा लोगों को मिलता है। इन्होंने भारत की उसके लिए किया, मगर आपको बताना आज एच एल हमारा चल रहा है। और जो जो बातें इन्होंने बोली हैं ये अब जा कर के ध्यान रखें, चूँकि इनको मालूम नहीं है भारत में बहुत कुछ बदल गया, कायदे कानून बदल गए। जो भारत के कुछ नियम ऐसे थे जिनकी वजह से विदेश में जा कर के लोग देश की बुराई कर लेते थे, बच जाते थे। अब देशद्रोह का और आपको बताना है देश के खिलाफ व्यवस्था की बात, देश के खिलाफत कोई बात कहना, दूसरी बात कोई भी आपने फेक न्यूज़ या कोई भी वैसे न्यूज़ दिया तो भारत में तब तक कानून बदल चुका होगा और बहुत सख्त हो चुका होगा। उसमें क्यों ना बीजेपी का सांसद होगा या बीजेपी का चाहे जितना बड़ा नेता हो या कांग्रेस का, सब दायरे में आ जाएंगे। कोई भी अगर उसमें उसको उल्लंघन करेगा तो जेल जाएगा। हालांकि इनको जेल जाना इसलिए इतना आसान नहीं है क्योंकि इनके साथ बहुत बड़ा तंत्र है, बहुत टॉप टॉप एडवोकेट है।
अजय पत्रकार जी का कहना है कि राहुल गांधी जो हैं अगर इतना ही समय संसद में दे देते या फिर देश की जनता को दे देते तो शायद आने वाले समय में कांग्रेस का भला हो जाता, लेकिन राहुल गांधी जो हैं वो विदेशों में जाते हैं और देश के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश करते हैं, वर्तमान मोदी सरकार के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश करते हैं। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।